थोड़ी सी समझदारी, थोड़ी सी सूझबूझ और बहुत सारे ऐसे डेली होम हैक जो हम अपने डेली रूटीन के काम में अपनाते हैं तो हमारा टाइम तो बचता ही है, पैसे भी बचते हैं और ऊपर से बहुत सारा जो हमको माइंड में सेटिस्फेक्शन मिलता है वो तो है, और ऊपर से घर हमारा क्लीन और ऑर्गेनाइज भी हो जाता है। तो ऐसे ही होम हैक हम आज के वीडियो में जानेंगे। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
आप सब जानते हैं अगर आप हाउस वाइफ है और ऊपर से वर्किंग वुमन भी है तो आपको बहुत सारे काम ऐसे रहते हैं जो आपको एक साथ करने पड़ते हैं। तो यहाँ पर आपको अगर जो आलू को बॉईल करना है वो रोज जल्दी करना हो तो आप क्या कर सकते हो, बीच में से हाफ कट करके उसमें थोड़ा सा सोल्ट और पानी ऐड करके प्रेशर कुकर में आप उसको कुक कर सकते हो। अगर हम हाफ कट करके उसको बॉईल करते हो तो जल्दी यानी कि आधे टाइम में वो बॉईल हो जाएंगे। उसी तरह कभी कभी क्या रहता है, दूध गिरने से या फिर बहुत सारे हम खाना वगैरह पकाते हैं तो बहुत सारा खाना वगैरह नीचे गिर जाता है और इस तरह से हमें 15 दिन या महीने में एक बार इस तरह के गैस स्टोव को अच्छे से क्लीन करना रहता है। आप देख सकते हो स्टेन भी लग जाता है। तो यहाँ पर मैं आप जीफ का जो किचन क्लीनर जो क्रीम रहता है उसका यूज़ करना है तो जल्दी से बिना मेहनत और टाइम में सब कुछ क्लीन हो जाएगा, क्योंकि स्टील रहता है तो उसको क्लीन करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। थोड़ी देर आपको रखना है 5 मिनट और फिर आपको इस तरह से कोई भी स्क्रब या स्पंज से आपको इसको क्लीन कर देना है, या फिर आप यहाँ पर DIY home जो स्प्रे हम क्लीनिंग स्प्रे यूज़ करते हैं उसका भी यूज़ यहाँ पर आप कर सकते हो। पर उसमें क्या लगता है, थोड़ा हार्ड वर्क करना पड़ता है। और यहाँ पर आप देख सकते हो जो रेड रेड मार्क्स है उसको अच्छे से क्लीन करने में हमें यहाँ पर थोड़ा ही टाइम लगेगा, क्योंकि हमने यहाँ पर जो जीफ का किचन क्लीनर जो क्रीम है उसका यूज़ किया है। तो बहुत सारी चीज़ें आप भी पर्टिकुलर जो भी चीज़ आपको क्लीन करनी होती है उसके लिए जो क्रीम या फिर स्प्रे मिलता है उसका यूज़ आप करते हो तो जल्दी से सारा ही काम निपट जाता है। तो इस तरह से पूरा ही गैस स्टोव मैंने सारे ही ऊपर के जो भी पार्ट थे वो निकाल के क्लीन कर दिया है और साइड में जो भी पार्ट है उसको भी आपको भूलना नहीं है। जो भी दीवार वगैरह जो साइड में है, नीचे का जो पोर्शन है वो सब आपको अच्छे से क्लीन कर लेना है। तो आपका रूटीन ऐसा होना चाहिए कि 15-20 दिनों में इस तरह से एक बार क्लीन कर लो तो कोई दिक्कत नहीं होगी। उसी तरह जब भी हम दाबेली वगैरह बनाते हैं तो एक ही मसाले का हमें यूज़ करना है, कोई भी तामझाम आपको नहीं करना। 5 ही मिनट में आपकी दाबेली एकदम ही तैयार हो जाएगी। वरना क्या होता है, जब भी हम मसाला वगैरह इसमें भरते हैं तो सारे मसाले निकल जाते हैं। तो यहाँ पर क्या करना है, बॉयल आलू ले लिया है, ये जो कच्ची दाबेली का मसाला रहता है वो ही खाली है इसमें ऐड करना है। अच्छी देर थोड़ी देर इसको सौते करना है, फिर निकाल के यहाँ पर जो भी इंग्रेडिएंट्स आप दाबेली में ऐड करते हैं वो सारे ही ऐड कर देना है। ऊपर से हाथ से इसको थोड़ा सा प्रेस कर देना है, थोड़ा ठंडा होना देना है। फिर इसके पीसीस बन के निकलेंगे तो एक पीसीस एक बन में आपको बीच में रख देना है। तो ना ही आपके मसाले जो भी आपको ने इसमें डाले हैं वो निकलेंगे भी नहीं और अच्छी तरह से सेट भी हो जाएंगे। और यहाँ पर बस बटर लगा के दोनों ही साइड सेक लेना है। और यहाँ पर इस तरह की जो रेसिपी है वो आप बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं और डिनर में भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। उसी तरह जो सिंक एरिया है उसका नीचे का जो पार्ट है उसमें एयर वेंटिलेशन होना ज़रूरी है, वरना जो भी चीज़ें हुए हम वहाँ पर रखते हो ख़राब हो जाती है या मॉइस्चर लग जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो तो बहुत सारी चीज़ें मैंने नीचे ऑर्गेनाइज की है। तो यहाँ पर जो भी डोर है वो पूरा ही लॉक हो जाता है। तो मैं क्या करूँगी कि जब डोर लॉक हो जाता है तब जो पार्टीशन है वहाँ पर मैं यहाँ पर जो बोतल की कैप है वो हॉट ग्लू से मैं यहाँ पर चिपका दूंगी, जिसके क्या होगा कि बीच में स्पेस हो जाएगी और स्पेस के कारण पूरा ही डोर है बंद नहीं हो पाएगा और थोड़ा सा यहाँ से एयर जो है वो सर्कुलेट होती रहेगी। तो जो भी चीज़ें रखी है, इवन जो भी हमने बर्तन वगैरह रखा है वो भी ऐसे का ऐसा ही रहेगा। उसी तरह सेफ्टी पिन हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है, एज ए ह्यूमन हमें बहुत सारे काम में ये आती है। तो यहाँ पर मैं इंस्टेंट इसका यूज़ बताती हूँ। यह बहुत सारी जो ड्रेसेस रहती है वो हम खरीदते हैं तो उसमें क्या होता है, बीच में थोड़ा फिटिंग वगैरह सिलाई वगैरह करनी पड़ती है, वरना कभी कभी क्या होता है ओवर साइज़ हमें आ जाती है तो हमें टेलर के पास जाना पड़ता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, बस दोनों ही साइड जो साइड वाला पोर्शन है इसका जो यहाँ पर सिलाई लगती है उसके आगे आपको दो सेफ्टी पिन लगा लेनी है। और दो सेफ्टी पिन के बाद इस तरह की जो भी डोरी आती है या जो भी ड्रेस मटेरियल है उस कलर की मैचिंग डोरी आपके पास हो या इस तरह की सब में चलने वाली इस तरह की जो लेस है गोल्डन वो आपको ले लेनी है और इस तरह से एक भाग को आपको इसमें लगा देना है, दूसरे भाग को खींचकर इस तरह से इस साइड में आपको लगा देना है। तो यहाँ पर दो पार्ट निकलेंगे, यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर दोनों साइड इस तरह से हो जाएगा। फिर इसको आपको खींच के पीछे की ओर नोट लगा देनी है, जिससे क्या होगा कि इंस्टेंट जो भी आपका ड्रेस है या फिर टॉप हो, कोई भी हो, ओवर साइज है तो वो तुरंत ही फिटिंग में आ जाएगा और आपके बहुत सारे पैसे भी बचेंगे और टाइम भी बचेगा। तो कभी-कभी क्या रहता है, ओवर साइज हम ले लेते हैं या फिर आ जाता है, तो इस तरह की ट्रिक बहुत ही काम आती है। इस तरह की चीज़ें हम अगर करते हैं तो बहुत सारे जो है पैसे तो बचते ही है, साथों साथ हमें भी सेटिस्फेक्शन मिलता है। तो इस तरह से आप देख सकते हो, मैंने अगर इस नोट को निकाल दिया तो कितनी बुरी ड्रेस लग रही है। उसी तरह दूसरा एक तरीका है, एक लंबा सा टॉप जो है वो है और देख सकते हो कितना दोनों साइड कितनी जगह है और एकदम ही ओवर साइज है। तो आपको इसे थोड़ा सा फिटिंग करना हो या थोड़ी सी इसका जो लुक है वो इन्हेंस करना हो तो आपको क्या करना है, 3 बैंगल्स लेनी है। आपको बीच में खाली एक बैंगल्स रखनी है तो भी रख सकते हो। यहाँ पर मैंने 3 ली है, साइड में 2 लगाई है और बीच में मैं एक लगा दूंगी। बस अंदर की ओर इस बैंगल को लगा देना है और आगे की ओर इस तरह से कोई भी रिंग, यहाँ पर आप मैं क्या कर सकते हो, ब्लैक कलर का जो इलास्टिक आता है वो आप लगाना, वरना क्या होगा थोड़ा दिखेगा। यहाँ पर मैंने आपको बताने के लिए ही यहाँ पर हेयर बैंड का यूज़ किया है। तीनों ही साइड इस तरह से मैंने लगा दिया है और आप देख सकते हो इंस्टेंट एक पैटर्न बन के ऊपरी है और अच्छी भी लगती है और इंस्टेंट इसका फिटिंग भी हो जाएगा और अच्छा भी लगेगा। तो आपको ये सारे ही आइडिया कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताना। कोई भी आइडिया अगर आप अपनाते हैं या आपके काम आता है तो प्लीज़ कमेंट कर कर बताना। वीडियो को लाइक कर देना, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you and bye bye. और आप क्या कर सकते हो, अगर थोड़ा ढीला रहता है ये इलास्टिक वगैरह तो 2 बार आप इसको जो है टर्न करके दो बार आप लगा सकते हो, जिससे कि क्या होगा कि और फिटिंग आ जाएगा और इसकी जो लुक है और इन्हेंस हो जाएगी। और निकालने के बाद आप देख सकते हो वैसे ही ओवर साइज हो जाएगी। So bye bye, thank you.